क्या हाल चाल है आप सभी के? होप सो आप सभी बहुत अच्छे होंगे। सबसे पहले आप सभी को जय श्री राम, सुप्रभातम। और आज है हमारा डे 2। अभी हम लोग ट्रेन में ही हैं और लगभग 1 घंटे की दूरी पर हैं ayodhya से, और 1 घंटा में हम लोग ayodhya उतर जाएंगे। और अभी बस हम लोग बैठे हुए हैं, इधर छोटी बैठी हुई है, इधर शुभम जी बैठे हुए हैं, और <laughs> इधर भाई हम लोग व्यू का नज़ारा, मतलब नज़ारा का मजा लेते हुए, व्यू का मजा लेते हुए बस बढ़ रहे अपने डेस्टिनेशन की तरफ। भाई बहुत व्यू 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 का व्यू लेते हुए, व्यू का व्यू लेते हुए, व्यू का नज़ारा नहीं, नज़ारे का मजा और व्यू का मजा लेते हुए हम लोग बढ़ रहे हैं ayodhya की तरफ।
व्यू लेते हुए,
और मन में एक हर्ष है, उल्लास है कि भगवान का दर्शन करना है भाई, ये चीज़ तो बहुत मैंडेटरी है एकदम। सो फाइनली हम लोग पहुंच गए हैं अब हम लोग ayodhya धाम। और भाई एकदम यहाँ पे अलग ही माहौल है, एकदम क्या ही बताएं, बहुत सही लग रहा है। मेरे पीछे आप भीड़ देख सकते हो, मेरे आगे भी वही सीन है, पूरा भीड़ है। और जय श्री राम जय श्री राम के नारे लग रहे हैं, जय श्री राम, जय जय श्री राम। कहाँ छोड़ दिए? जाइए लेके आइए, जल्दी आइए लेके। जय जय श्री राम। यहाँ पे हम लोगों का स्वागत एकदम फुल के साथ किया जा रहा है, फूल बरसाया जा रहा है यहाँ पे। और बहुत सारे लोग हैं, बहुत सारे लोग हैं, सब बस आगे हम लोग बढ़ते जा रहे हैं। जय श्री राम, जय। सो अभी यहाँ पे भाई बाहर में बस वगैरह लगा हुआ है, उसी बस से हम लोगों को जाना है ayodhya दर्शन हेतु। तो चलते हैं और अपना जो भी बस है उसमें चल के बैठते हैं पहले। सो इधर बहुत सारा इलेक्ट्रिक बस लगा हुआ है और इसी में हम लोगों को चढ़ना है। आप किसी में भी चढ़ सकते हैं भाई, यहाँ आइए, बस वगैरह लगा रहेगा ayodhya दर्शन के लिए, आप जा सकते हैं इन बस में बैठ के। तो हम लोग अभी बस में बैठ गए हैं और यहाँ पर से लगभग 5-10 मिनट का रास्ता ज़्यादा है नहीं, तो बस इधर पूरी भर चुकी है। शुभम जी कोना में घुस गए हैं, उधर कोना में घुस गए हैं, और हम भी अब इधर भाई बीच में खड़े हैं। इधर मम्मी और छोटी बैठ गई है, चल रहा है इसका ब्लॉगिंग। इधर है दीदी लोग, आंटी लोग इधर है, हाय कीजिए।
पूरा ग्रुप आया ना, तो हम लोग
पूरा ग्रुप मतलब अपने ग्रुप के साथ ही है भाई, देख लो सब लोग इधर बैठा हुआ है।
अरे सुनो, अभी हम लोग इसाक चक मोहल्ला में हैं,
हाँ। <laughs>
मदनपुर में नहीं, अभी इस मोहल्ले में।
ayodhya के इसाक चक मोहल्ले में क्या?
हाँ, अभी हम लोग ayodhya के हिसाब।
एक बार प्रेम से बोलिए जय श्री राम, सियावर रामचंद्र की, पवन सुत हनुमान की, बोलिए सीता राम की, नमः पार्वती पते हर हर महादेव।
अभी हम लोग जाने वाले tent city, वहाँ पे हम लोग का सारा सामान रखाएगा। फिर हम लोग जाएंगे सरयू एंड वहाँ पे सरयू स्नान करने के बाद हम लोग निकलेंगे मंदिर के लिए।
कर प्रभु श्री राम के दर्शन करा दिए। बोलिए बजरंग बली महाराज की।
तो हम लोग पहुँच गए हैं अब अपने tent city और यहीं पे हम लोग का स्टे होगा अभी। एंड यहाँ पे पूरा व्यवस्था है। I think ये 2-4 किलोमीटर, कितना किलोमीटर होगा स्टेशन से?
स्टेशन इतना ही हो।
2-4 किलोमीटर, हाँ 2-4 किलोमीटर के आसपास है। एंड चलिए अब हम लोग उतरते हैं यहाँ से और आप लोगों को पूरा tent city घुमाते हैं। सो फाइनली हम लोग पहुँच गए हैं tent city और आज और कल के लिए यहीं पे हमारा स्टे होने वाला है। और क्या सही हवा चल रहा है, धूप भी बहुत तेज है बट ठंडा ठंडा जो हवा चल रहा है ना, इसके कारण उतना फील नहीं हो पा रहा है। और एक और ब्लॉगर इधर देख रहे हो मेरे साथ ट्रेनिंग ले रही है अभी, ट्रेनिंग पीरियड में है ये। और देखिए यहाँ पे इतने सारे बस लगे हुए हैं और इससे सारे भागलपुर वाले लोग आए हैं। और भाई इतना भीड़, इतना भीड़, इतना क्राउड, और इधर पूरा टेंट लगा हुआ है। ठीक है भाई, यहाँ देखिए हाँ कीचड़ तो है ही भाई, कीचड़ नहीं देखना है। ये है ayodhya का tent city और ayodhya के tent city में आपका स्वागत है। जय श्री राम, जय श्री राम, राम जय श्री राम, जय श्री राम, जय श्री राम, वंदे मातरम, जय श्री राम, जय श्री राम, जय श्री राम, जय श्री राम, वंदे मातरम, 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 जय श्री राम, जय श्री राम, जय श्री राम, वंदे मातरम, जय श्री राम, जय श्री राम, जय श्री राम। सो फाइनली हम लोग भी अपने अतिथि गृह पहुंच चुके हैं और प्रयाग अतिथि गृह ये हम लोग का है, ठीक है। और यहाँ पर मे भी चेकिंग वगैरह होगा, फिर चेकिंग के बाद हम लोग अंदर चलेंगे। तो यहाँ थोड़ा लाइट का कमी है बट भाई जगह बहुत है, मतलब बहुत जगह है, इनफ। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20, कम से कम मतलब 50 ठो एक रो में होगा, है कि नहीं? तो अभी हम लोग जो टेंट में रुके हुए हैं वो बहुत बड़ा टेंट है, मतलब बहुत बड़ा, 300 आदमी इसमें आराम से आ जाएगा, इतना बड़ा टेंट है। 300 बेड लगा हुआ है। यहाँ पे हम लोग को कंबल तकिया सब कुछ दिया गया है भाई, मतलब व्यवस्था तो टंच है, ये तो बोलना पड़ेगा, व्यवस्था टंच है भाई। भाजपा सरकार को हम तहे दिल से शुक्रिया करना चाहेंगे कि हम सभी के लिए इतना इंतजाम किए और हम सभी को ram ji का दर्शन करा रहे हैं। तो अब की बार फिर से मोदी सरकार 400 पार, इसमें कोई शक है क्या? भाई यहाँ पे खाने का व्यवस्था है और खाने में आपको यहाँ पे क्या क्या मिलेगा वो हम आपको अभी दिखाएंगे। यहाँ लाइन लगी हुई है, आपको पहले लाइन में आना पड़ेगा और आप जो भी अतिथि कक्ष में रुके हो, अतिथि गृह में रुके हो, वहाँ पे उसका अपना अपना रसोई है, अपना अपना सबरी, जैसे सबरी भंडारा है, तो आप आ सकते हो एंड यहाँ पे खाना पीना खा सकते हो। तो चलिए देखते हैं आज हमें क्या क्या मिलने वाला है खाने में। शुभम जी देखिएगा। तो सबसे पहले हमें यहाँ पे पुलाव हल्का मिल रहा है, फिर उसके बाद इधर मिल रहा है छोले। भाई मेरा प्लेट संभल नहीं रहा। इधर हमें मिल रहा है दाल, सब्जी है, सब्जी है ये। और इधर शायद ये हलवा है। ये क्या है? हलवा है। तो इधर हमें मिल रहा है हलवा।
ऊपर जगत गुरु तत्वदर्शी संत रामपाल जी महाराज जी हैं, जिनके सानिध्य में ये भंडारा चल रहा है।
अच्छा
ये एक महीने चलेगा, 24 घंटे लगातार।
अच्छा, ये इसमें डाल दीजिए
हाँ, और बिल्कुल आपको गर्म मिलेगा, बिल्कुल भी ठंडा नहीं मिलेगा कोई भी आइटम।
एक एक एक, बस। वाह, चटनी हल्का दे, ये मिर्ची अचार दीजिए हल्का सा, बस हो गया हो गया हो गया। तो ये हमारा खाना तैयार हो। और इस प्रसाद को आप यहाँ बैठ के या फिर उधर टेबल लगाए वहाँ पे बैठ के ग्रहण कर सकते हैं। आप अगर ayodhya आ रहे हो और सरयू नहीं नहा रहे हो तो क्या ही कर रहे हो, क्यों आ रहे हो ayodhya? अभी हम लोग जा रहे हैं सबसे पहले सरयू में स्नान करने के लिए। इधर शुभम जी बैठे हुए हैं, इधर हम बैठे हुए हैं और बाकी और भी लोग जो है हमारे साथ वो आगे इधर बैठा हुआ है, थोड़ा कुछ कुछ पीछे बैठे हुए हैं, सुमित इधर बैठा हुआ है, सब लोग यहाँ बैठे हुए हैं। तो अभी हम लोग जा रहे हैं सरयू नहाने के लिए और फिर उसके बाद हम लोग जाएंगे हनुमानगढ़ी। तो अभी मेरे पीछे है फेमस लता मंगेशकर चौक और यहाँ पर जो वीणा रखा गया है वो मैं आप लोगों को दिखाना चाह रहा था कि भाई ये जो आप रील्स वगैरह में देखते हो ना, वो भी मैं सामने से देख रहा हूँ। बहुत मस्त लग रहा है, मतलब क्या ही बताऊँ। रील्स में लगता है भाई छोटा सा होगा, बट इतना बड़ा सा है, मतलब बहुत है, बहुत मस्त है, बहुत मस्त। सो पहुंच गए अभी और इधर घाट है सरयू घाट, और इन लोगों को पूरा ram ki paudi छोड़ के यहीं पे मिला सरयू में नहाने के लिए, एकदम पुल के बगल में। और ये लड़की हमको वहाँ है वहाँ है वहाँ है कर रही थी, सही लोकेशन नहीं बता सकती है, कोई काम की नहीं है, डम, बिल्कुल डम है। चलो तो अभी जाएंगे यहाँ मस्त नहाएंगे और फिर उसके बाद चलते हैं। तो हम लोग अब तैयार हो गए हैं और सरयू स्नान हो गया हम लोग का। इधर सारे लोग हैं भाई, अमित भैया लोग हैं, भावेश भैया लोग हैं, सब लोग यहाँ पर हैं और शुभम जी भी पीछे हैं, चश्मा सही कर रहे हैं।
खाली चश्मा दिखाते हैं जी। सुमित जी इधर हैं, बोले जय श्री राम, जय जय श्री राम, चलिए अब हम लोग मंदिर की ओर प्रस्थान करते हैं।
जय श्री राम। जय श्री राम।
लता मंगेशकर चौक से हम लोग आगे बढ़ रहे हैं और यहाँ से 1.5 किलोमीटर लगभग है हनुमानगढ़ी। हनुमानगढ़ी जाइए, वहाँ पे दर्शन कीजिए, उसके बाद श्री ram ji के दर्शन कीजिए। आप अगर ayodhya आते हैं तो सबसे पहले आप हनुमान जी के ही दर्शन कीजिए, उसके बाद आप ram ji के दर्शन के लिए जाइए। माना जाता है कि अगर आप हनुमान जी के दर्शन करके नहीं जाते हैं तो फिर भाई सफल नहीं है। और इसके पीछे एक स्टोरी भी है। इसके पीछे एक स्टोरी क्या है कि जब ram ji लंका से लौटे थे तो हनुमान जी को रहने के लिए एक स्थान दिए थे और उसी स्थान का नाम है हनुमानगढ़ी। और वो ayodhya में सबसे ऊंचा स्थान था और माना जाता है कि जो हनुमान जी थे वो वहाँ से पूरे ayodhya की रक्षा करते थे।
अरे ये स्टोरी नहीं है, स्टोरी ये है कि जब लौटे थे ना तो राम भगवान जो है ना
तो क्या स्टोरी है बताइए। हाँ हाँ,
स्टोरी टेलर चेंज।
हनुमान जी को बोले तुम ayodhya संभालो आप, है ना।
अच्छा। और ram ji कहाँ चल गए?
ram ji अपना चले गए स्वर्गवास चले गए।
कहाँ? नहीं नहीं, ये भी स्टोरी है कि वो रक्षा करने के लिए भी वहाँ थे,
वैकुंठ गए थे, स्वर्ग नहीं गए थे।
अरे वैकुंठ स्वर्ग है ना रे।
ठीक है। नहीं नहीं, वैकुंठ तो पार है एकदम, समझे।
तो यही था। तो वो बोले ना राम हनुमान जी बोले क्या कि हम भी ना आपके जगह पे नहीं बैठेंगे, हमको कोई ऊंचा स्थान दीजिए।
अच्छा
तो बोले ठीक है ऊंचा स्थान देते हैं, तो ऊंचा स्थान दिया गया।
अच्छा, एक ये भी स्टोरी है कि वहाँ पे रह के लंका, मतलब लंका से जब आए थे ना तो हनुमान जी वहाँ रहते थे और पूरा रक्षा भी करते थे।
हाँ मैं सारा स्टोरी का 90% सेम है, 10% थोड़ा बहुत इधर उधर है।
तो हाँ, बस बस वही वही यही। तो आप आइए, आप आइए, पता कीजिए, आपको जो स्टोरी सुनने को मिला है वो comment में करिए।
होता है कि वोकल टू वोकल चेंज हो जाता है।
तो ये जो आप मेरे सामने देख रहे हैं ये हनुमानगढ़ी मंदिर है। और भाई यहाँ का मार्केट देखो, कितना सुंदर मार्केट है। Just look at the market, क्या सही मार्केट है यहाँ का। और लगभग 1.5 किलोमीटर चलने के बाद सबके चेहरे पे टैनिंग और पसीना है, फिर भी हम लोग लगे हुए हैं कि नहीं भाई चलना है चलना है चलना है। ये धूप मार देगा, बहुत धूप है, बहुत धूप है। आ गए हम लोग फाइनली हनुमानगढ़ी। ये वाला नहीं, देखिए ये वाला जो है, ये वाला नहीं है, ये सामने है, ठीक है। ये पीछे जो दिख रहा है वो है हनुमानगढ़ी। एंड भीड़ देखिए, मैं आप लोगों को भीड़ दिखाता हूँ एक बार। बस भीड़ देखिए भाई साहब, क्या भीड़ है हनुमानगढ़ी के लिए। ऊपर एक तो पहले आप सीढ़ी चढ़ के ऊपर जाइए, दूसरा उतरिए, बाप रे बाप। भाई साहब एक बार भीड़ देखिए, देखिए एक बार भीड़, क्या ही भीड़ है। और आके बस लाइन में लग गए हैं और यहाँ से ऊपर जाना है हनुमानगढ़ी। हाँ हाँ, ये बहुत सारा लाइन है एक साथ। जय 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 बजरंगबली सब देख रहे हैं, धक्का मत दीजिए, अरे धक्का मत दीजिए, धक्का धक्का मत दीजिए, चलिए चलिए। जय। जस्ट लुक एट the भीड़ गाइस, इतना ज़्यादा भीड़ है यहाँ कि मैं आपको क्या बताऊँ। अभी उतना सीढ़ी चढ़ के आए, फिर हम लोग और ऊपर सीढ़ी चढ़ रहे हैं। जय जय सिया राम, जय जय सिया राम। सो यहाँ पे है ram mandir का एंट्री पॉइंट और क्या ही ब्यूटीफुल लग रहा है भाई, पूरा स्टोन वर्क है। उसके बाद सामने देखिए भीड़ देखिए, खतरनाक भीड़ है। तो फाइनली अब हम लोग बढ़ रहे हैं हनुमानगढ़ी से निकल के ram mandir की तरफ, और ram mandir में फ़ोन अलाउड नहीं है, तो देखते हैं कहाँ तक हम लोग वीडियो वगैरह बना सकते हैं, वीलॉग बना सकते हैं। सो चलते हैं एंड आप लोगों को भी दिखाते हैं जहाँ तक फ़ोन ले जा सकेंगे। तो फाइनली दर्शन हो गया। क्यों मत देखो, ऐसा है कि अंदर फ़ोन ले जाना मना था, ठीक है, बट फिर भी आप लोगों के लिए कुछ लाए हैं, देख लो, ठीक है। तो ये देखिए भाई, क्या ही व्यू है, क्या ही मंदिर है, बहुत ही अच्छा है भाई, बहुत सुंदर भाई। भक्ति है, भक्ति में बहुत शक्ति है। सुंदर मंदिर बना है। और आपको पता है इस मंदिर में कहीं भी सरिया वगैरह और सीमेंट वगैरह का यूज़ नहीं हुआ है, फिर भी देखो कितनी अच्छी कलाकारी है, पिलर सब कितना सुंदर लग रहा है, ये देखिए। और गेट देखिए, गेट एकदम पूरा गोल्डन, बहुत सुंदर लग रहा है।
आप लोग सोच रहे होंगे कि कैसे आया, तो बस भगवान का कृपा है, भगवान से गुहार लगाए और आ गया, बस यही है। तो अभी देखते हैं अब क्या करना है। भूख लग गया है, कहीं पे खाना पीना खाएंगे। अंदर एक राम रसोई है, वहाँ पे अगर खाना मिल जाता तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो फिर भाई हम लोग का tent city में भंडारा तो लगा हुआ ही है, तो वहाँ दिक्कत नहीं है। देखिए दर्शन कीजिए माता का, फिर इधर भी है, इधर आपके विष्णु जी का पूरा 21 वाला विराट स्वरूप है, और इधर हमारे प्यारे प्यारे श्री ram ji हैं। अब ये तो मैंने आपको दिखाया ही, बट एक चीज़ और देखिए कि यहाँ पे हर जगह QR code लगा है कि आप भाई ऐसे दान पत्र अगर दान पत्रिका में अगर नहीं डालना चाहते हैं, दान पेटी में दान नहीं डालना चाहते हैं, तो भाई आप ऑनलाइन भी कर सकते हैं। तो ये चीज़ को भाई फिल्माना बहुत ज़रूरी था, इसलिए हम यहाँ पे कैमरा निकाले और ये चीज़ आप लोगों को दिखाए। तो दर्शन वगैरह हो गया, आप लोगों को भी कुछ क्लिप हम शेयर कर रहे हैं। और देखिए इधर ये सूर्य स्तंभ है उधर, और भाई इसका फ़ोन जो है हम लोग का ये 5% पे आ गया है, अभी ऑफ हो जाएगा कभी भी, तो इसको चार्ज करेंगे फिर आप लोगों से बात करेंगे।